का प्रतिशत रहा है वो अगर हम लोग AC wise बता दें तो सिमरिया विधान सबाक्षेत्र का 65.06 प्रतिशत रहा चत्रा विधान सबाक्षेत्र का 61.98 प्रतिशत उसका 62 कर बोल सकते हैं मनिका का जो है वो 63.94 प्रतिशत लातेहार का 66.78 प्रतिशत और पांकी का 61.22 प्रतिशत तो टोटल चत्रा लोग सबाक्षेत्र का जो मद्दान प्रतिशत रहा वो 63.69 प्रतिशत है इसमें पोस्टल बैलेट इंक्लूडेड नहीं है मतलद एक्स्क्लूडिंग पोस्टल बैलेट है तो इसमें नंबर्स में अगर हम लोग बता दें तो अठारा सो निन्यानवे पोलिंग स्टेशन पर मद्दान संपन्न हुआ कूल जो वोटर्स थे वह 16,89,926 थे जिन्होंने वोट डाला वह 5,12,869 पुरुष थे और महिला 5,63,493 यह 16 जो है लोग सबाक्षेत्र का वह 63,69 प्रतिशत रहा है मत्दाता जो है इसमें 68,06 प्रतिशत महिला मत्दाताओं ने वोटिंग किए और 59,5 प्रतिशत पुरुष मत्दाताओं ने वोटिंग किया इसमें यह मुझे लगता है कहीं ना कहीं यह नमबर रिफलेक्त कर रहा है कि यहां से बाहर काम करने के लिए जो पुरुष मद्दाता स्पेशली गया है अग्रेशिव भी थी और लेकिन कुछ लोग बाहर जो काम करने के लिए उसमें जितनी यह हर बार का प्रेंट रहता है पिछली बार का भी हम लोगों ने देखा उसमें महिलाओं का ही ज्यादा तामद्दान प्रतिशत है तो इसमें 2019 के अगर आकड़े आप देखिएगा पारलेमेंटरी कॉंस्टिएंसी की हम शुरुवात में बात कर रहा है बात में हम डिस्टिक पर आते हैं तो पिछली बार 64.83 प्रतिशत रहा था वोटिंग इस बार 63.69 प्रतिशत हुआ है अगें जैसे मैं इस बात को दोहरा रहा हूं कि पिछली बार के जो आपड़े उसमें पोस्टल बैलेट भी इंक्लूडेट था इसमें नहीं है तो जैसे हम लोगों के इसमें भी वो जो कुछ नंबर इंक्रेज होंगे तो इसमें और बढ़ 2019 में हम लोगों के हाँ पे 63.67 प्रतिशत वोटिंग हुआ था 63.77 प्रतिशत और जिसमें महिलाओं का वोटिंग परसेंटेज 67.8 प्रतिशत था जारकंड के इतिहास में पहली बार, नीट यूजी में 700 माक्स पार, 10th पास स्टूडेंट के लिए फाउंडेशन कोर्स और 11th पास स्टूडेंट के लिए फ्रेशर कोर्स, 12th पास स्टूडेंट के लिए टार्गेट कोर्स, इस में इसे शिरू हो रहे हैं, कॉंटाक्ट बायोम 7360066191